हेलो गाइस वेल्कम बेक टू दे चैनल टोई व्यू जैसे कि आज आज आपको दिखाई दे रहा है कि आज मैं आपके सामने कौन सा टोई लेके आया हूं जो कि है एक रिमोट कंट्रोल ट्रेन प्लास ट्रैक आपको यहां पे दिखी रहा है तो बहुत बड़ा सा बॉक्स है और इसके अंदर बहुत सारे आइटम्स निकलने वाली हैं जो जिससे हम मिलके एक बहुत बड़ा सा एक ट्रैक बनाएंगे और कुछ इस टाइप से ट्रेन देखने को अपने को मिल सकती है तो मैं करन सोनी अपने इस चैनल पे न्यू टॉइस गैजेट्स के अन्बॉक्सिंग करता ही रहता हूँ तो जिसने पर किते के सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो के लेटेस नोटिफिकेशन आप तक टाइमली पहुँच जाए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसके बॉक्स के बारे में से पहले हम देखते हैं इसके फ्रंट बॉक्स में यहां पर कुछ दिखिए इसके कंटेंट्स नजर आ रहे हैं क्या क्या दिया हुआ है एक लोको मोटीव कोल कार कार्गो पैसेंजर लॉंग स्टेट ट्रैक्स दिया है एक कर्व ट्रैक्स दे रहे है और एक ट्रांस्मीटर दिया हुआ है ट्रांस्मीटर यानि की एक इसका जी हां रिमोट एक लोकोमोटीव दिखाए दे जिसमें आगे एक लाइट नजर आ रही है बैक साइट पर देखते हैं जी हाँ यह कंप्लेट डिस्क्रिप्शन इन्हों ने बैक साइट पर दे रखे बॉक्स के इसको मैं एकदब सेट कर देता हूं देखिए तो सबसे पहले आपको यहाँ पर यहाँ पर यह वाली कुछ आइटमस मिल सकती हैं जहाँ पर यह ट्रैक्स भी नजर आ रहे हैं कैसे लगेंगी यहाँ पर एक्स्प्लेइन कर रहे हैं फोर बैटरी यूज ओने वाली है एक टाइम यानि जो इंजन के टॉप बॉक्स को ओपन करके उसके इंदर लगी तो वो तो चलिए मैं आपको दिखाई दूंगा और यहाँ पर कुछ रिमोट के बारे में एक्स्प्लेइन करें कि कैसा वो रिमोट काम करेगा तो चलिए ब आपको नजर आए रहा है कि यह पूरा को पूरा जो ट्रैक निकला चुका है पकिंग आपके सामने है यह कि कि बड़ी आप पैकिंग कर रहे है थर्मा कोल के केस के अंदर तो चलिए एक एक हिस्सा निकालते है और देखते हैं इसके अंदर क्या के मिलता है अपने को आपके वाले ट्रैक हैं जो इतने सारे निकले हैं यह कुछ कर्व ट्रैक्स निकले हैं इसमें जो कि एक रोटेशन देंगे यहां यह देखिए यह इंजन इसका बाहर आ चुका ओनो शुच आपको यहां पर नजर आई रहा होगा और यहां पर बैटरी जिलने वाली है तो चलिए दिखते हैं कैसे और काम करेगा जाए जिया यहां यह जो है एंटीना है जो की इसकी उपर यहां पर यहां पर एड़े ओने व imitate असको अब भी कर देते ह। का आँबा वी कर सकते हैं देखो दिखाई दे रहा हैं आपको कितना लंबा हो गया तो अभी फिला में इसको छोटा करते हैं जैसे के आपको दिखाई दे रहा है कि इसमें ये सारा समान निकलाAl वो 162 by 84 cm की होने वाली है, जैसे कि यहां पर हमें बॉक्स में दिखाया गया है, इसके जो ट्रैक की लेंध होने वाली है, वो 162 by 84 cm की होने वाली है, तो चलिए देखते हैं, कि यह इस टेबल पर पुरा आप आता है, यह नहीं आपाता है, यह दोस्तों आप देखें कि किस त यह देखें, यह ऐसा एक ग्रूव बना हुआ है, और यहां पर एक ऐसे ग्रोव हुआ है, तो बस आपने इस ग्रैकेट को ग्रैकेट के अंदर ऐसे उपर से यह अटेच कर देना है, ऐसे, यह देखें, यह कुछ इस टाइब से बन जाएगा, जैसे कि आपको दिखाए दे रहा है कि इसका जो एक ट्रैक है, वो पूरा एक टेबल के जितना बनके है, जैसे कि आपको दिखाए दे रहा है कि एक टेबल है, डाइनिंग टेबल बहुत बड़ा टेबल है, यानि कि हम इसको कह सकते हैं कि 8-10 सेटर का टेबल है और यह इतन बड़ा इसका track त्यार हो चुगा है तो आप खुदी समझ सकते हैं कि इसके कितना बड़े लेंथ होने वाली है जल्दी से अब इसके अंदर बैटरी डालते हैं देखते हैं इसकी working कैसी है फिर देन उसके बाद देखेंगे एक चोट ऐसे cinematic shot इसके locomotive के अंदर जो है बैटरी डाली है तो सबसे पहले हम इसकी quality भी देख लेता है साथ साथ बैटरी भी डालेंगे तो आपको जैसे की दिखाई दे रहे कि बहुत ज्यादा finished product है highly आपको glossy material इसमें दिखाई दे रहा होगा बैटरी डालने के लिए कुछ निया पस एक सा कोटा सा स्क्रू है उसे ओपन करना है एं देन वह बैटरी के लिए केस ओपन हो जाएगा यह देखिए बहुत असानी से हो गया इसमें फोर डबल एकी 1.5 वॉल्ट की बैटरी उस होने वाली है जो कि मैं लेकर आ चुका हूं तो डालते हैं इसके अंदर केसे बने वह बैट जी यह तो हो चुका है अब डालते हैं इसके रिमोट कंट्रोल में बैटरी तो रिमोट कंट्रोल में यहां पर डलनी है इसको उपन करेंगे और इसके अंदर भी दो 1.5 वॉल्ट की डबल एकी बैटरी डलने वाली है यह देखिए बैटरी डलके तो रिमोट चालो हो गया यहां पर यह बटन दबाऊंगो तो लाइट चल दिए तो चलिए जल्दी से अब इस ट्रेंड को असेंबल करते हैं यानि असेंबल तो करी दिया है हमने बस ट्रेंड को ट्रैक पर लगाना है और ट्रेंड स्विच ओन कर दिया यह स्विच ओन कर दिया इसका आगे बढ़ाते हैं यह देखिए यह आगे का बटन प्रेस किया तो यह ट्रेंड स्टार्ट होगे आप पर दिखाई दे रहा है मेरे को बहुत बढ़िया सी फील आ रही है इसकी यह देखिए और अभी तो स्विफ मैंने आगे का बटन दबाया है तो यह स्विफ नॉर्मल ही आगे बढ़ रही है नेक्स्ट स्टॉप यह देखिए ट्रेंड पूरी तरह रुख चुकी है आपको दिखाई दे रहे हैं अगर मैं इसका बैक का बटन दबाता हूं यह देखिए कितना ब जैसे भी आपने देखा कि यह आगे और पीछे तो मूब करी रही है अब देखते हैं इसकी कि यह फास्ट फॉर्वड में कैसे मूब करती है अब इसका फास्ट फॉर्वड देखने के लिए पहले हम इसको नॉर्मल रन करते हैं यह आपको दिखाई दे रहा है यह नॉर्म देखते हैं यह देखिए म्यूजिक आपको सुनाई दे रहा होगा यह देखिए हम चाहे तो इसका सांड रोख सकते हैं यह देखिए पूरी रुख चुकी है म्यूजिक भी साथ रुक चुक है यह देखिए उसे म्यूजिक चल रहा है і और इसकी लाइटिंग आपको दिखाई दे रही होगी यह slow में चल रही है अब यह मैंने slow वाला बटन दबाया है तो यह slow में चलेगा अगर मैं fast करता हूँ यह देखें fast होगी music इसका बंद करते है वैसे music बहुत अच्छा है realistic train का music है यह music बंद करते है music को बंद करने के लिए आपने सिप जैसे पोज का बटन यह stop का बटन दिखाए दे रहा है वो दबाना तो पूरी train रुकेगी तेन music भी साथ ही रुजएगा आगे चलाते है यह देखें कितना बढ़िया फील आरहा है तो चली यह देखते हैं कि चोटे सा cinematic कर दिए कर दुक हो sólo oh हुआ कर दो कि आपको यह ट्रेन नजर आ रही है पूरी कि पूरी इसकी आपने आवाज सुनी म्यूजिक सुना लाइटिंग देखी और अगर हम इसके मैं डिफरेंट कार्स को देखूं जो पीछे बॉक्सिस यहां इसको नॉर्मरी डब्बे गाते हैं इंजन के डब्बे आप और इसमें अगर देखूं तो यह जैसे कोल की फीलिंग दे रहे हैं यहां पर कोल का कुछ ऐसा टेक्ट्चर सा बनाया हुआ है यह एक एंप्टी बग्गी है जिसके अंदर डिफरेंट टाइप्स के अगर लाइफ स्टॉक्स लेके जाते हैं वह होते हैं प्लस यहां अगर कोई चारा बागेरा हो यहां कुछ भी हो जैसा कि ओपन समान जो जा सकता है और यह लास तो पता ही है यह प्रसेंजर का जिसमें यह आपको प्रसेंजर की विंडोस पे शकल दिखाई दे रहे होंगे यह आई यह तो यह तो डोनल्ट ट्रम्प जैसे शकल लग रही है बड़ मूचो व है यह तरेन्र रिवर्समें पी चलती है दिखाई दे रहा होगा है यह झाल आजँ यहिए देखेझ रिवर्सम पी चलते है और इसका म्यूजिक चल रहे हैं यह म्यूजिक भी साथ चलेगा है इसे को annéeHarley ए पोज करते हैं यह तो गई पोज हो बिल्छ गई डोटे्ट में honour देखें कि बच्चे कैसे खेलेंगे तो बहुत अच्छा लगा क्योंकि इसके साथ यह एक रिमोट कंट्रोल के अडिशनल फैसिलिटी आपको दिखाई दे रही होगी तो अगर किसी को भी प्रोड़क्ट चाहिए आपके अपने डोस्टेप पे तो वो यहां पर एक नंबर आ आ चुका है रिमोट इसका बहुत अच्छा वर्किंग करता है प्लस इसकी रेंज अच्छी है जस्ट बिकॉज ओफ यह इसका एक एंटीना है एंटीना को हम खीच के लंबा भी कर सकते हैं तो गाईस आई होब आपको यह वीडियो पसंद आई हो अगर पसंद आई है तो ल